भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं जितेंद्र रघुवंशी, पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री आज नई दिल्ली में राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का करेंगे उद्घाटन। प्रदेश में कोविड 19 के बढ़ते मरीजों के बीच अब तक सत्ताईस हजार से अधिक लोग स्वस्थ हुए। रिकवरी दर भी बढ़कर चौहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा हुई। प्रदेश में जन्माष्टमी, गणेश उत्सव, मुहर्रम सहित आगामी त्यौहार सार्वजनिक रूप से नहीं मनाए जाएंगे और भारत छोड़ो आंदोलन की अठहत्तरवीं वर्षगांठ आज प्रदेश में आकाशवाणी के जरिए रेडियो स्कूल कार्यक्रम में सुनाई जाएंगी स्वाधीनता संग्राम की कहानियाँ। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली स्थित राजघाट के पास राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन करेंगे। यह स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत अनुभव साझा करने का माध्यम होगा। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि के रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 अप्रैल 2017 को गांधी जी के चंपारण सत्याग्रह के शताब्दी समारोह के अवसर पर पहली बार राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र की घोषणा की थी। इस केंद्र से देश के स्वच्छता अभियान से संबंधित विशेष दृश्य श्रव्य कार्यक्रम का लाभ लिया जा सकेगा। इसमें विश्व के इतिहास में सबसे बड़े व्यवहार परिवर्तन अभियान से संबंधित भारत की स्वच्छता यात्रा के बारे में बताया जाएगा। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या चौंतीस हजार से ज़्यादा हो गई है। वहीं इनमें से सत्ताईस हजार से ज़्यादा लोग स्वस्थ हो चुके हैं, जिससे सक्रिय मामलों की संख्या मात्र नौ हजार बची है। वहीं रिकवरी दर बढ़कर चौहत्तर प्रतिशत से अधिक हो गई है। सबसे ज़्यादा प्रभावित इंदौर जिले में पिछले 24 घंटों के दौरान तो एक सौ चौरासी नए मरीज मिलने से संक्रमितों की संख्या 8,343 तक पहुंच गई है। जिले के विभिन्न अस्पतालों में दो हज़ार एक सौ बासठ कोरोना प्रभावितों का उपचार जारी है। अब तक पाँच हज़ार आठ सौ इक्यावन मरीज स्वस्थ होकर घरों को लौट चुके हैं। उज्जैन में कल चौदह नए प्रकरण मिले, वहीं आठ लोग स्वस्थ हुए। झाबुआ में कल ग्यारह नए कोरोना संक्रमित मिले हैं, जिससे एक्टिव मरीजों की संख्या छियासी हो गई है। खंडवा में दो लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। वहीं मंदसौर में कल कोरोना के उन्नीस नए मरीज मिले हैं, जिससे जिले में प्रभावितों की संख्या पाँच सौ से ज़्यादा हो गई है। जबलपुर में पिचासी, मंडला में तीन, दमोह में दस, सागर में तेरह, शिवपुरी में पाँच और नीमच में सोलह नए प्रकरण सामने आए हैं। टीकमगढ़ में कल चार लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई, वहीं नरसिंहपुर में सत्रह संक्रमित मिले। सतना में सिविल जज सहित छह लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। वहीं रतलाम में ग्यारह और ग्वालियर में अड़तीस, पन्ना में दस, विदिशा में बारह और निवाड़ी में नौ लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है।
प्रदेश में कोविड संक्रमण को देखते हुए आगामी गणेश उत्सव, मुहर्रम, जन्माष्टमी आदि त्यौहार सार्वजनिक रूप से नहीं मनाए जा सकेंगे। इसके अलावा गणेश प्रतिमाएँ सार्वजनिक रूप से स्थापित नहीं की जा सकेंगी तथा जन्माष्टमी एवं मुहर्रम पर जुलूस व ताजिए भी नहीं निकाले जा सकेंगे। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने प्रदेशवासियों से कहा है कि वे घर पर ही इन त्योहारों को मनाएँ। पूजा स्थलों पर एक बार में पाँच से अधिक व्यक्ति इकट्ठे नहीं हों। इस बार स्वतंत्रता दिवस भी सीमित रूप से मनाया जाएगा। कहीं भी भीड़ इकट्ठा होने की इजाज़त नहीं होगी। भारत छोड़ो आंदोलन की आज अठहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई जा रही है। 1942 में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने अंग्रेजों को देश से निकालने के लिए भारतीयों से करो या मरो का आह्वान किया था। यह आंदोलन मुंबई में ग्वालिया टैंक से प्रारंभ हुआ था। प्रतिवर्ष आज का दिन अगस्त क्रांति दिवस के रूप में मनाया जाता है। स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने कहा है कि 15 अगस्त तक प्रदेश के स्कूली विद्यार्थी हमारा घर हमारा विद्यालय कार्यक्रम के तहत स्वाधीनता सप्ताह मना रहे हैं। इस दौरान रेडियो स्कूल प्रसारण में हर दिन स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों पर आधारित एक प्रेरक कहानी सुनाई जाएगी। आकाशवाणी के प्रदेश स्थित सभी चौदह प्राथमिक प्रसारण केंद्रों एवं वन्य सामुदायिक रेडियो से सभी आठों प्रसारण केंद्रों से प्रसारण होने वाले रेडियो स्कूल के सायकालीन प्रसारण में शाम पाँच से साढ़े पाँच बजे तक ये विशेष प्रसारण सुना जा सकेगा। श्री परमार ने बच्चों को संबोधित करते हुए कहा है कि इस वर्ष हम स्वतंत्रता समारोह एक दिन नहीं बल्कि पूरे सप्ताह मनाएँगे। इंदौर जिला प्रशासन और नगर निगम जल संरक्षण और संवर्धन की दिशा में एक बड़ी पहल करते हुए शहर से बहने वाली सरस्वती और कान्ह नदी शुद्धिकरण के लिए एक विशेष अभियान चला रहा है। इन नदियों का मूल स्वरूप लौटाने के लिए विभिन्न विभागों के समन्वय से कार्य योजना बनाई गई है। किसी समय में इंदौर की जीवन धारा कहलाने वाली ये दोनों नदियाँ सरस्वती और कान्ह प्रदूषण और जल प्रवाह के थमने से अपना अस्तित्व खो रही हैं। इन नदियों के मूल स्वरूप को लौटने के लिए नगर निगम पिछले कई दिनों से गहरीकरण का अभियान चला रहा है। नगर निगम आयुक्त सुश्री प्रतिभा पाल ने बताया कि इन नदियों के मार्ग में आने वाली कठिनाइयों को हटाकर जल प्रवाह को निरंतर करने का प्रयास जारी है। साथ ही शहर के विभिन्न स्थानों से नदी में मिलने वाले नालों को रोकने का कार्य किया जा रहा है। राजस्व विभाग ने इन नदियों का सीमांकन कर दिया है। इसके बाद अनेक स्थानों पर दीवार बनाकर इनके तटों को सुरक्षित किया जाएगा। सुश्री पाल ने बताया कि नदियों के तटों का कटाव रोकने और पर्यावरण संरक्षण के लिए वन विभाग के सहयोग से दोनों तटों पर विशाल स्तर पर पौधारोपण का कार्य जारी है। नदी की स्वच्छता को बनाए रखने के लिए जिला प्रशासन ने किनारे बसी झुग्गी बस्तियों के रहवासियों को अन्यत्र फ्लैट दिए जाने की कार्य योजना बनाई है। साथ ही जिला प्रशासन ने इन नदियों के किनारे से 33 मीटर की दूरी तक किसी भी तरह के निर्माण कार्य पर प्रतिबंध लगा दिया है।
केंद्रीय पंचायती राज मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा है कि पंचायतों के सरपंच और अन्य निर्वाचित प्रतिनिधियों को गाँव के समग्र विकास की ज़िम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि पंचायतों के प्रतिनिधियों को शिक्षा, स्वास्थ्य और पोषण जैसे विषयों पर कार्य करने की पहल करनी चाहिए, ताकि देश का प्रत्येक गाँव समग्र विकास की दिशा में आगे बढ़ सके। नई दिल्ली में राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार वितरण समारोह के वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए आयोजित समारोह में श्री तोमर ने पुरस्कार जीतने वाले पंचायत प्रतिनिधियों को बधाई देते हुए कहा कि अन्य पंचायतों को भी पुरस्कार विजेता पंचायतों से प्रेरणा लेनी चाहिए ताकि वे अगले साल पुरस्कार जीत सकें। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना महामारी के दौर में आत्मनिर्भर भारत अभियान का शुभारंभ करके देश को नई दिशा दी है। प्रदेश में कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम एवं बचाव के मकसद से गृह विभाग ने प्रदेश के समस्त जिला कलेक्टरों को नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसमें कहा गया है कि डिस्ट्रिक्ट क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के परामर्श से केवल प्रत्येक रविवार को ही बाज़ार बंद रखने जाने की कार्रवाई की जा सकेगी। इसके साथ ही प्रदेश में कर्फ्यू रात्रि 10 बजे से प्रातः 5 बजे तक ही लागू किया जा सकेगा। यह कार्यवाही भीड़ को नियंत्रित करने के लिए की जाएगी। पूर्व में सप्ताह में रविवार के अलावा शनिवार या सोमवार को शामिल करते हुए लगातार दो दिन बाज़ार बंद किए जाने के निर्देश दिए गए थे। दुबई से कल शाम केरल के कोझिकोड आ रहे एयर इंडिया के विमान दुर्घटना में दो पायलट सहित सत्रह लोग मारे गए। दुर्घटना स्थल पर राहत कार्य पूरा हो गया है। विमान में दो पायलट और चालक दल के पाँच सदस्य सहित एक सौ इक्यानवे लोग सवार थे। चालक दल के चार सदस्य सुरक्षित हैं। नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने बताया कि विमान कारीपुर हवाई अड्डे पर उतरते समय रनवे से 35 फुट नीचे गिर गया और दो टुकड़ों में टूट गया। माना जा रहा है कि भारी वर्षा दुर्घटना का एक कारण हो सकती है। राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने दुर्घटना पर दुख व्यक्त किया है। प्रधानमंत्री ने इस मामले में केरल के मुख्यमंत्री से बात की है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। विदिशा कलेक्टर ने कहा है कि कोविड केयर में लापरवाही बरते जाने पर अनुविभागीय स्तर पर एसडीएम उत्तरदायी माने जाएँगे। आदिम जाति कल्याण मंत्री मीना सिंह ने कल डिंडोरी में कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में वनाधिकार अधिनियम एवं विभागीय योजनाओं की समीक्षा की। संगीत सम्राट तानसेन की जन्मस्थली बेहट में प्राचीन शिव मंदिर परिसर को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा। गुना कलेक्टर ने एक बैठक के दौरान कहा कि आदिवासियों से मारपीट एवं दुर्व्यवहार की घटनाओं को अधिक गंभीरता से लिया जाएगा और मुरैना और कल हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी परीक्षा में उत्तीर्ण हुए विद्यार्थियों को कलेक्टर ने सम्मानित किया।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री आज नई दिल्ली में राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन करेंगे। प्रदेश में कोविड 19 के बढ़ते मरीजों के बीच अब तक सत्ताईस हजार से अधिक लोग स्वस्थ हुए। रिकवरी दर भी बढ़कर चौहत्तर प्रतिशत से ज़्यादा हुई। प्रदेश में जन्माष्टमी, गणेश उत्सव, मुहर्रम सहित आगामी त्यौहार सार्वजनिक रूप से नहीं मनाए जाएंगे और भारत छोड़ो आंदोलन की अठहत्तरवीं वर्षगांठ आज प्रदेश में आकाशवाणी के जरिए रेडियो स्कूल कार्यक्रम में सुनाई जाएंगी स्वाधीनता संग्राम की कहानियाँ। इस बुलेटिन में इतना ही। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।